हाय एवरीवन, डर तो बहुत लग रहा होगा आप लोगों को अभी, और जायज भी है ये डर आप लोगों का, स्पेशली उन बच्चों को जिन्होंने 2022 में बहुत मेहनत करी। क्या सुबह होती है, क्या शाम होती है, क्या रात होती है, कुछ नहीं देखा, 100% कंसंट्रेशन के साथ बस पढ़ाई करते रहे, पूरे टाइम मेहनत करी है। उम्मीद थी 650 के ऊपर स्कोर करेंगे, लेकिन जब एग्जामिनेशन हॉल में पहुंचे, जो उम्मीदें बायो से थी वो बिल्कुल गलत हो गई, क्योंकि पेपर आ चुका था लेंदी। अब आप फंस गए बायो की माया जाल में और एक से डेढ़ घंटा आपने वहां पर किया खराब। फिर फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए समय बचा ही नहीं आपके पास, और इस सिचुएशन ने आपको नंबर दिए लेस देन 500। अब आप टेंशन में भी हैं, डर में भी हैं, घबराहट में भी है, और मैं कहूंगा ये सब जायज है। आपका डरना बनता है क्योंकि आपने इतनी मेहनत करी। अब अगर आप नहीं डरोगे तो कौन डरेगा? क्या वो बच्चा डरेगा जिसने साल भर कोई मेहनत नहीं करी? वो तो चिल मार रहा है, उसको कोई डर नहीं लगने वाला क्योंकि उसने मेहनत ही नहीं की थी। लेकिन आपने जहां रात दिन एक किए हैं, आपको डर लग रहा होगा। लेकिन इस डर को हथियार बनाना भी अब आप ही लोगों को पड़ेगा। What next आप सोच रहे हैं ना, तो मैं आपको बताने के लिए आया हूं कि what next, अब आप क्या कर सकते हैं। अगर 1% भी आपके दिमाग में गिव अप का ख्याल है ना, उसे गोली मार दो, निकाल के फेंक दो उसे, क्योंकि यहां तक हम पहुंचे हैं गिव अप करने के लिए नहीं। हमने इतनी रातें जागी हैं गिव अप करने के लिए नहीं। हम यहां पर आए हैं हमारा मुकाम हासिल करने के लिए, उस मंजिल तक पहुंचने के लिए जहां पहुंचकर हमें सुकून मिलेगा। जब हमारे बदन पर होगा व्हाइट कोट, गले में होगा स्टेथोस्कोप, वही हमारा अल्टीमेट टारगेट है, वही एकमात्र हमारा लक्ष्य है, उद्देश्य है। सैक्रिफाइस मैं अपने ड्रीम्स के साथ बिल्कुल नहीं कर सकता, और मैं आपको भी कहूंगा कि आप भी अपने ड्रीम्स के साथ बिल्कुल भी सैक्रिफाइस मत करिए। जो सपने देखे हैं तुमने, उन्हें हकीकत में बदलना ही होगा, और वो आप अपने हार्ड वर्क से बदल सकते हो, अपनी मेहनत के दम पर बदल सकते हो बेटा। तो अगर आपने स्कोर किया है 500 से कम या 550 से कम बेटा, और आप सोच रहे हैं कि यार आप अपने ड्रीम मेडिकल कॉलेज में नहीं जा सकते, what next बेटा, तो चलिए हम डिस्कस करते हैं। कुछ जेन्युइन क्वेश्चंस आपके दिमाग में चल रहे होंगे, वो क्वेश्चंस यहां पर मैंने पहले से लिखे हुए हैं। Should I take a drop और not? Definitely भाई 500 नंबर आपने अगर स्कोर किया है, हो सकता है आप में से कईयों का ये फर्स्ट अटेम्प्ट था, हो सकता है कईयों का ये सेकंड अटेम्प्ट था, आप में से कुछ ऐसे बच्चे भी हैं जिनका थर्ड अटेम्प्ट होगा बेटा। तो आप यहां पर सोच रहे हैं कि मुझे एक और ड्रॉप लेना चाहिए या नहीं।
फिर यह है कि चलो अगर मैं ड्रॉप लेने का प्लान कर भी लेता हूं, ठीक है, तो what if I get the same marks in NEET 2023? बेटा 2022 में तो खैर हो गया जो होना था, 2023 में भी सेम नंबर आ गए तो इस बात की क्या गारंटी है कि मैं ड्रॉप ले ही लूंगा तो नंबर मुझे 650 के ऊपर मिल ही जाएंगे। आप में से कई सारे बच्चे ऐसे हैं ना जिन्होंने डबल ड्रॉप लिया, उसके बावजूद भी नंबर नहीं आए 650 के ऊपर। तो ये दिमाग में सवाल आपके भी होगा। सब जेन्युइन क्वेश्चंस हैं, इनके सबके आंसर्स हम ढूंढने वाले हैं, कोई बात नहीं। अभी तो मैं आपके क्वेश्चंस बस आपके साथ साझा कर रहा हूं, शेयर कर रहा हूं बेटा। फिर do we need to attend daily classes या फिर केवल प्रैक्टिस करना चाहिए और टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहिए? क्या मुझे डेली क्लासेस अटेंड करनी है, क्या मुझे रेगुलरली कॉन्सेप्ट्स को पढ़ना है, समझना है, डीपीपी सॉल्व करना है, या सीधा मैं प्रैक्टिस की तरफ भाग जाऊं, सीधा मैं टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर लूं? ये कुछ क्वेश्चंस आपके दिमाग में चल रहे होंगे। मैं उन सभी बच्चों से बात करना चाहता हूं जिनका ड्रीम 110% केवल और केवल एमबीबीएस है बेटा, वो और कुछ दूसरा सोच ही नहीं सकते, उन्हें केवल एमबीबीएस करना है। उन्हें अगर कोई ये कह दे कि बेटा बीएससी कर लो चलो तुम, कोई बात नहीं, तो उन्हें लगना चाहिए कि यार उनकी किसी ने मुंह पर बेइज्जती कर दी। मैं उन बच्चों से बात करना चाहता हूं जिनको कोई और सजेशन अगर दिया जाए तो उन्हें लगेगा कि नहीं यार ये तुम क्या कर रहे हो हमारी जिंदगी के साथ, हम तो केवल एमबीबीएस सोच सकते हैं, उसके अलावा हमें कुछ और नजर नहीं आता। हम द्रोणाचार्य के उस अर्जुन की तरह जिन्हें केवल और केवल एक लक्ष्य नजर आ रहा है, तीर चुक गया हमारा इस बार, लेकिन हम अगर अच्छे से तैयारी करें बेटा, हम हमारी अगर स्ट्रेटेजी को अगर चेंज करें, हम अगर रिसोर्सेस को चेंज करें, तो डेफिनेटली हम वहां पहुंच सकते हैं जहां हम जाना चाहते हैं। तो should I take a drop और नॉट? मैं कुछ यहां पर क्वेश्चन जो लेकर आया था उनके आंसर्स पर बात करता हूं बेटा। पहली चीज तो ये, why you scored less than 500, इसकी एक डिटेल्ड एनालिसिस आपको खुद करनी पड़ेगी। आईने के सामने खड़े होकर अपने आप से बात करो कि ये नंबर इतने कम क्यों आए, इसके पीछे का रीजन क्या था बेटा, और उसे एक डायरी में नोट डाउन करो, मेंशन करो, और फिर उसका क्या आंसर हो सकता है उसे लिखो, और अपने आप से एक प्रॉमिस करो कि यार ये जो गलतियां मैंने इस 2021 की तैयारी में या 2021 के पेपर में करी, वो गलतियां मैं आगे नहीं दोहराने वाला हूं बेटा। 2022 में जो गलतियां मैंने करी वो मैं 2023 में नहीं रिपीट करूंगा। ये कसम आपको खानी है। रीजन पता करो सबसे पहले कि भाई क्यों लेस देन 500। आप ही के जैसे बहुत सारे बच्चे जिन्होंने हम ही लोगों से पढ़ा है, वो लोग 650 के ऊपर नंबर अगर ला पा रहे हैं तो सेम पेपर आपने भी तो दिया, क्यों नहीं हुआ? डेफिनेटली हमने कहीं ना कहीं कोई ना कोई गलती करी है। अब उस गलती को पहचानना है, उसका प्रॉपर सॉल्यूशन बनाना है। और ड्रॉप तब लेना जब अपने आप को यह बता पाओ और अपने आप को यह भरोसा दिला पाओ कि वो गलती तुम दोबारा नहीं करोगे।
तो ड्रॉप ले लेना बेटा। और अगर तुम ड्रॉप ले रहे हो, फिर से वही गलतियाँ कर रहे हो, कभी क्लास करी कभी क्लास नहीं करी, कभी पेपर दिया कभी पेपर नहीं दिया, कभी रिवाइज किया कभी रिवाइज नहीं किया, या फिर ओवर कॉन्फिडेंट में हो कि मैंने तो सब पढ़ रखा है, आज अगर एक क्लास मिस कर भी दूँगा तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, तो फिर आप ड्रॉप मत लेना बेटा। और फिर तो आप एमबीबीएस का सपना भी मत देखिए। एकदम वन ऑन वन बिल्कुल कड़वी बात है बेटा, क्योंकि ये सारी सच्ची है, इसलिए बात ऐसे ही करेंगे हम स्ट्रेट फॉरवर्ड बिल्कुल, ठीक है ना। आपको डरने की जरूरत है ना आपको घबराने की जरूरत है। जितना डर और घबराहट और परेशानी आपको उठानी थी आप उठा चुके हैं, क्योंकि आप मेहनती बहुत हैं, आपने की है मेहनत। अगर आप डर रहे हैं वाकई में एमबीबीएस अगर आपका सपना है, 2022 में मेहनत आपने बहुत करी थी, फिर अगर रिजल्ट कम है तो फिर सारी चीजें जायज है बेटा। तो अगर आपको एक रीजन मिल जाए यहां पर प्रॉपर कि हां मुझे ड्रॉप लेना है, मेरा लेस देन 500 क्यों आया था, उन गलतियों को मैं सुधारने वाला हूं, तो yes I should go for a drop बेटा, तब आपको ड्रॉप ले लेना चाहिए, ठीक है। नंबर सेम क्यों आएँगे? अगर आपने 2022 में ड्रॉप लिया है और आपने 500 से कम स्कोर किया, ड्रॉप लेने के बाद में 2023 में भी सेम स्कोर हो गया या स्कोर इंप्रूव होगा, इस बात की गारंटी? तो गारंटी तो केवल तुम अपने आप को दिला सकते हो। रात दिन अगर मेहनत करोगे, पूरा टाइम अगर अपने ड्रीम के लिए काम करोगे तो नंबर सेम कैसे आ सकते हैं बेटा? अगर आप प्लान कर रहे हो तो फिर फॉर श्योर यहां पर आप 650 प्लस प्लान कर सकते हैं बेटा, और लाए जा सकते हैं। इतने सारे बच्चे ला रहे हैं, आप भी ला सकते हैं। ये ना मैंने टेलीग्राम पर आपके साथ स्क्रीनशॉट शेयर, 300 लाने वाले बच्चे 610 नंबर ला रहे हैं, तो आप क्यों नहीं ला सकते? अगर आपको रेगुलर मेंटोरशिप मिल जाए, वैसी आपके ऊपर काम करने वाला व्यक्ति ऐसा मिल जाए जो आपको पीछे पड़कर काम करवाए, डेली आपको टारगेट्स मिले, डेली आपको असाइनमेंट्स मिले, डेली आपका पेपर हो रहा हो, डेली उस पेपर में अगर नंबर कम आ रहे हो तो आपसे फोन लगाकर बात की जा रही हो और ये सब कुछ डेली हो रहा हो, तो फिर आप बच नहीं सकते, भाग नहीं सकते, आपको मेहनत करनी ही पड़ेगी। अब बात यह कि सर हमें सब कुछ आता है, क्या हम डेली क्लासेस अटेंड करें या फिर केवल प्रैक्टिस करें या फिर केवल टेस्ट सीरीज के साथ चले जाए? बेटा मैं आपसे कहूँगा कि आपको डेली क्लासेस अटेंड करनी चाहिए। डेली टेस्ट सीरीज आपको नहीं करनी बेटा, वीकली दोगे, फोर्टनाइटली दोगे तो भी चलेगा। डेली क्लासेस अटेंड करके कॉन्सेप्ट्स को एक बार और स्ट्रेंथन करो, डेली डीपीपी सॉल्व करो, डेली प्रैक्टिस पेपर्स को सॉल्व करो, और एक स्टार्टिंग से एंड तक एक मजबूत तैयारी करना। फिर एक परसेंट भी इसमें कहीं कोई कमी नहीं रखनी बेटा डे वन से, क्योंकि हम ना बहुत कीमती साल लगा रहे हैं और इसके साथ साथ हमारे पेरेंट्स का हार्ड अर्न्ड मनी भी लगा रहे होते हैं, तो हमें इस बात को समझना बहुत जरूरी है। तुम अपने मम्मी पापा को मनाओगे वो भी मान जाएँगे, क्योंकि वो भी आपका भला चाहते हैं, आपका फ्यूचर सिक्योर करना चाहते हैं, तो वो कहेंगे हाँ बेटा ले ले एक ड्रॉप और, कोई दिक्कत की बात नहीं है। वो तुम कहोगे तो पैसा खर्च भी कर देंगे, लेकिन वो बाद में हर दिन आपसे पूछ नहीं पाएँगे बेटा कि तुमने जो मुझसे पैसा लिया था, जिसकी तुमने फीस भरी थी, उसका तुम इस्तेमाल कैसे कर रहे हो, क्या वो सही डायरेक्शन में यूज हो रहा है।
वो डेली नहीं पूछ पाएंगे बेटा। ये आपकी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि जो पैसा तुम उनसे ले रहे हो, जो खर्चा तुम उनसे करवा रहे हो, उसको सही जगह पर लगाओ, डेली मेहनत करो और नतीजा अच्छा बनाकर उनके चरणों में गिफ्ट रखो। मम्मी पापा को खुशी तब मिलेगी बेटा। और ये कर सकते हो तुम, क्योंकि तुम मेहनती बच्चे हो। तुमने इतनी मेहनत करी है 2022 में कि 2023 तो तुम जबरदस्त तरीके से फोड़ सकते हो बेटा। कोई बड़ी बात नहीं कि जितनी मेहनत तुमने अभी पिछले 4 महीने 6 महीने में हमारे साथ मिलकर करी, अगर वो ये साल भर 2023 के लिए तुम कर लेते हो, you can be all India rank 1 to 100 बेटा। सिंगल या डबल डिजिट रैंक आप यहां पर ला सकते हो। तो फेलियर अभी जो आपको यहां पर एक्सपीरियंस हुआ है ना, जो फेलियर यहां पर अभी आपको एक्सपीरियंस हुआ है, दुनिया के लगभग हर बड़े व्यक्ति को एक्सपीरियंस हुआ है। Sachin Tendulkar, Mahendra Singh Dhoni, Virat Kohli, Steve Jobs, Mark Zuckerberg, चाहे जितने बड़े नाम आप यहां पर ले लीजिए, अंबानी, अडानी, टाटा, कौन नहीं बेटा, हर एक व्यक्ति। लेकिन वो यहां रुके नहीं, उन्होंने उस फेलियर से कुछ सीखा और उस सीख को अपना हथियार बनाया, सबब बनाया और फिर उसको आगे बढ़ाया बेटा। तो failure is not a permanent experience. जो अभी आपका रहा है एक एक्सपीरियंस आपको मिल गया, ये फेलियर का एक्सपीरियंस है, लेकिन ये परमानेंट नहीं है, ये अभी टिक कर रहने वाला नहीं है बेटा। You must rise above it and choose to be better than you were a moment ago. Changing and growing is what makes you win बेटा। हर दिन काम करते रहिए, हर पल काम करते रहिए, और जब आप हर दिन हर पल काम करोगे, अपने बेटरमेंट के लिए इंप्रूवमेंट करोगे, तो फॉर श्योर आप वहां पर हो जाओगे जहां आप जाना चाहते हो। रैंक तुम्हारी जो तुम सपने में सोच रहे थे उसे हकीकत में लाना ये तुम्हारी जिम्मेदारी है बेटा, और तुम इसे अचीव कर सकते हो। ये फेलियर जो अभी आपके सामने है ना, ये दिस इज जस्ट टेम्परामेंट बेटा, दिस इज जस्ट, क्या कहना चाहिए, टेम्पररी है बेटा, ठीक है, दिस इज जस्ट टेम्पररी। इसीलिए ये आपके टेम्परामेंट को क्या कर रहा है, जो है लूज कर रहा है आपको। आ, मतलब अभी अपने आप पर गुस्सा आ रहा होगा कि यार मैंने ये क्या कर दिया। सब जायज है बेटा, अपने आप पर गुस्सा आना जायज है, डर लगना जायज है, घबराहट जायज है, रोना आ रहा होगा वो रोना भी जायज है, क्योंकि यार तुमने मेहनत बहुत करी है, इसलिए ये सब तो होता ही रहेगा। लेकिन अब कब तक, कब तक बैठे रहोगे, कब तक सोचते रहोगे कि मैंने क्या कर दिया, कब तक ये बात करते रहोगे कि मैंने क्या गलतियां कर दी, कब तक ये करते रहोगे कि यार मुझे ऐसे नहीं ऐसे करना चाहिए था। दिस इज द टाइम जहां पर आपको अपनी चीजों को बदलकर अब आगे बढ़ना है, डिसीजन लेना है आगे बढ़ने के लिए, बिकॉज सब कुछ स्थिर हो सकता है बेटा, समय नहीं स्थिर होता है, वो अपनी तरह से भाग रहा है और तुम समय की इंपॉर्टेंस जानते हो, ताजा ताजा अनुभव करके आ रहे हो समय का।
तो समय निकल रहा है, 2023 को अगर ग्रैब करना है एक अच्छी रैंक के साथ बेटा, तो राइट टाइम पर राइट डिसीजन लेना है आप लोगों को, गिव अप तो बिल्कुल नहीं करना है। अल्टीमेट एम हमारा एमबीबीएस है और इसी को हमें अचीव करना है बेटा। इसीलिए यहां पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा, अगर आप हमारे साथ लगकर आप चाहते हो कि कोई हमारे साथ ऐसा इंसान जुड़ जाए जो हमें डेली बेसिस पर मतलब पीछे पड़कर काम हमसे करवाए बेटा, तो 2023 के लिए हमारे पास है आप लोगों के लिए एक बेहतरीन बैच बेटा, जिसका नाम है ब्रह्मास्त्र। NEET UG 2023 एंड 2024 दोनों ही एस्पिरेंट यहां पर इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं बेटा। ये जो बेस्ट कोर्स है, मैं इसको NEET का बेस्ट कोर्स क्यों कह रहा हूं, क्योंकि इसमें रेगुलर क्लासेस बेटा मंडे टू फ्राइडे, फिर उसके बाद में डेली प्रैक्टिस पेपर्स बेटा जो prepared by set of IITians, ठीक है, स्पेशली इन फिजिक्स बेटा। डीपीपी के वीडियो सॉल्यूशंस होंगे, यानी कि कोई अगर आपका डाउट है तो आप उसे तुरंत आपकी सुविधा के अनुसार, अगर आप रात को 11 बजे डीपीपी सॉल्व कर रहे हो, रात को 11 बजे आपके पास वीडियो सॉल्यूशंस अवेलेबल है, उसी टाइम पर आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। 24/7 किसी पर डिपेंडेंसी नहीं बेटा। डेली प्रैक्टिस टेस्ट, अब यहां पर क्या होगा, एक नई चीज है, डेली आपको डीपीपी के अलावा डेली प्रैक्टिस टेस्ट मिलेंगे जिसमें 10 क्वेश्चंस होंगे, और अगर लेस देन 5 आपने सही किए बेटा, यानी कि आप एवरेज से कम नंबर आप स्कोर कर रहे हैं, you will be getting a call और आपको मिलेगी मेंटरशिप, आपसे बात की जाएगी कि क्यों आपके नंबर कम आ रहे हैं, क्या आपके बेसिक्स कमजोर है, या आप क्लास में अटेंटिव नहीं थे, या आपको क्वेश्चन समझ में नहीं आया, आप अपनी प्रॉब्लम बताओगे और उसके अकॉर्डिंग आपको सोल्यूशन मिलेगा बेटा, ठीक है। फिर उसके बाद में हर 15 दिन में आपका एक एग्जाम होगा, जो अगर आप एज अ ड्रॉपर ज्वाइन कर रहे हो तो आपके लिए बहुत जरूरी हो जाता है अब भी से एक इफेक्टिव टेस्ट सीरीज का हिस्सा होना। Hand written notes for revision, ताकि आप NEET के पहले 50 बार फिजिक्स रिवाइज कर सके बेटा, 50 बार केमिस्ट्री रिवाइज कर सके, 50 बार आप बायो रिवाइज कर सके। फिजिक्स के माइंड मैप्स बेटा, फिजिक्स एट अ ग्लांस, मतलब एक बार में पूरा chapter with the notes, with the diagram, with the formula and their application, everything at one place. ये हमने यहां पर फिजिक्स फ्लैशेस बना रखे हैं, जिन्हें आप फिजिक्स के माइंड मैप्स भी कह सकते हैं बेटा। और ये सारी चीजें आपको मिल रही होंगी अगर आप कोड यूज करेंगे MSLIVE to get the Unacademy का Subscription बेटा फॉर द ब्रह्मास्त्र सीरीज। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो एक इफेक्टिव प्लान हम लोगों ने आपके लिए बना के रखा हुआ है। Be the part of this journey बेटा, आपको बहुत मजा आने वाला है। और इस जर्नी में क्या होने वाला है बेटा, आपके लिए अभी एक स्पेशल ऑफर चल रहा है विच इज 20% ऑफ, ठीक है। एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी बेटा, 18 से 22 जुलाई के बीच में आपको Subscription प्लान करना है, कोड यूज करना है बच्चों MSLIVE। जितने भी फीचर्स मैंने अभी आपको बताया, if you want to access all those features, if you want to want to be in my personal mentorship बेटा, तो फिर आपको MSLIVE कोड लगाकर स्क्रीनशॉट आपको मेरे साथ शेयर करना होगा। और मैं आपको बोल रहा हूं खुल के, मैंने आपसे कहा है पहले वाले वीडियो में भी, इसमें भी बेटा, I am just targeting 1000 students, not more than that. 1000 बच्चों को मैं यहां पर पर्सनल मेंटोरशिप वैसी प्रोवाइड कर सकता हूं जैसे मैंने यहां पर आपको मेंशन करी है बेटा।
ठीक है। तो बी द फर्स्ट 1000 स्टूडेंट्स बेटा, ठीक है, क्योंकि आप जानते हैं बहुत सारे बच्चे हैं, हमेशा हमें अहेड ऑफ द कर्व अगर लेना है, जल्दी डिसीजन लीजिए, मम्मी पापा से बात करें। 1 ईयर का प्लस Subscription बेटा 35,000 रुपीस का कॉस्ट है। अगर आप इसका आइकॉनिक Subscription प्लान करोगे तो ये बनेगा यहां पर आपका 60,000 रुपीस का बेटा। And you can plan this, code आपके सामने मैंने यहां पर मेंशन किया हुआ है, सारी चीजें मैंने आपको बता दी कि कैसे आप अपने लिए प्रॉपर एक शेड्यूल्ड वे में पढ़ाई कर सकते हैं। डेली आपको टारगेट मिल गया, सुबह आपने क्लासेस अटेंड करी, आपको डीपीपी मिल गई, वीडियो सॉल्यूशन के साथ मिल गई, जो आपसे बन गए आपने देख लिए, जो नहीं बना उसका वीडियो सॉल्यूशन देख लिया। फिर आपको डेली प्रैक्टिस टेस्ट मिल गया बेटा, आपने प्रैक्टिस पेपर ट्राई किया, प्रैक्टिस पेपर ट्राई करके आपने अपने नंबर अपडेट किए, हमारी टीम को ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा कि यार आपने 10 में से 4 सवाल सही किए, 10 में से 6 सही किए, 10 में से 7 सही किए। अगर आपने कम सही किए हैं, you will be getting a call, बात की जाएगी, उसके अकॉर्डिंग सॉल्यूशन दिया जाएगा, कुछ बाकी रह नहीं जाता, ठीक है। तो ये एक बहुत ही इफेक्टिव प्लान हम लोगों ने बनाया है एंड सेट ऑफ आईआईटीएंस की टीम के साथ मैं खुद पर्सनली उनके साथ जुड़कर काम कर रहा हूं आप लोगों के लिए, तो कहीं कोई ऐसी गुंजाइश नहीं रह जाती बेटा कि neet 2023 में आप स्कोर ना कर सके बेहतर। 20 तारीख से ये कोर्स शुरू हो रहा है ब्रह्मास्त्र का, जल्दी करिए क्योंकि जितना आप देर करोगे उतना ही आप 1000 की लिस्ट से बाहर होते चले जाओगे बेटा। जस्ट 1000 स्टूडेंट्स, बिकॉज लिमिट होती है डेली बच्चों से बात करने की, लिमिट होती है कितने लोगों के साथ हम इंटरेक्ट कर सकते हैं। That is why we just keep our self restricted to 1000 people बेटा। केवल सौ, अ, हजार बच्चों के साथ हम यहाँ पर डेली बेसिस पर इंटरेक्ट करके उनके साथ बात करके उनको गाइडेंस प्रोवाइड कर सकते हैं। इसलिए हमने केवल और केवल 1000 बच्चों का टारगेट रख के रखा है कि ब्रह्मास्त्र में माही भैया और उनकी टीम की तरफ से केवल 1000 बच्चों को मेंटोरशिप मिल सकती है। जो मेंटोरशिप मैं आपको यहां पर बता रहा हूं उसके बारे में बात हो रही बेटा, ठीक है। चलिए, तो ये था एवरीथिंग फ्रॉम माय साइड बेटा। तो don't worry about whatever you are thinking, ठीक है, कि यार नंबर कम आ गए, एक्स वाई जेड रीजंस बहुत सारे थे बेटा नंबर कम आने के, लेकिन अब हम गिव अप नहीं कर सकते, ठीक है। जो होना था वो हो गया, we have to rise again बेटा, एंड हमें फोड़ना है 2023 में। और अगर जो प्रोग्राम मैंने आपको बताया, if you the part of that program, आप फोड़ोगे फॉर श्योर, ये आपके इस बड़े भाई का वादा है। So wish you all the very best, thank you so much.